हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत करते हैं आपका। अगर आप हमें फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो वहाँ भी हम स्वागत करते हैं, यूट्यूब पे देख रहे हैं वहाँ भी हम स्वागत करते हैं, बस स्वागत ही कर रहे हैं आपका। वैसे स्वागत तो हो चुका है सैम अयूब का इंटरनेशनल क्रिकेट में, और उनका लोग बहुत ही ज्यादा तारीफ कर रहे हैं और तारीफ के हकदार भी है भाई। गजब का इंटेंट दिखा रहा है बैट्समैन ये। पेशावर ज़ल्मी में जब था बाबर के साथ ओपनिंग कर रहा था, गजबे मार रहा था, बहुत गजब धुलाई कर रहा था। वही फॉर्म इंटरनेशनल क्रिकेट में भी लेकर आ गया बंदा। आज बताओ बाबर रिजवान आउट हो गया जल्दी, उसके बाद फखर जमान के साथ मतलब रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था। मैट हेनरी जैसे गेंदबाज की गेंद पर वो आगे बढ़ के, कदम बढ़ा के, कदम का उपयोग करके एक्स्ट्रा कवर के ऊपर से जो बंदा छक्का मार रहा है वो 28 गेंदों का सामना किया, 47 रन की पारी खेली और क्या ही छक्का क्या ही चौका मारा है, एलिगेंस दिखा है बंदे में। और सैम अयूब की बल्लेबाजी के देख के Babar Azam ने भी तारीफ कर दी, बोला एक बंदा ये जो है दिन ब दिन इंप्रूव कर रहा है। और उनके जोड़ीदार फखर जमान ने मैच के बाद भी तारीफ की है, खूब तारीफ की है सैम अयूब की। बोला है जिस तरीके से ये कॉन्फिडेंस दिखा रहा है, जिस तरीके से बल्लेबाजी कर रहा है, जो रेंज ऑफ शॉट्स है इनके पास, वो कमाल का है। Babar Azam के बाद, अरसे के बाद जो है पाकिस्तान को एक बढ़िया बल्लेबाज मिला है। आ, ये कहना थोड़ी जल्दबाजी हो जाएगी कि ये आ, बहुत अच्छा कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, लेकिन अभी जो कर रहा है ना बहुत अच्छा कर रहा है और इसी को जारी रखने की जरूरत है। ये फखर जमान ने कहा है। फखर जमान थोड़े से तारीफ तो कर रहे थे लेकिन जमीन पे ही रखना चाह रहे थे, क्योंकि इनको भी पता है कि भाई 2-3 मैच, 4 मैच, 5 मैच से आप जज नहीं कर सकते हो किसी खिलाड़ी का पोटेंशियल, लेकिन कॉन्फिडेंस और इंटेंट की ना तारीफ की है और हर कोई कर रहा है कि यार सैम अयूब रहे ना वर्ल्ड कप में, अगर ये बंदा रहा ना तो ये पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा ट्रंप कार्ड हो सकता है। वैसे तो मुझे लग रहा है कि पाकिस्तान के लिए वर्ल्ड कप में सबसे बड़ा ट्रंप कार्ड जो है ना शाहीन शाह अफरीदी होने वाले हैं, शादाब खान होने वाले हैं, Babar Azam होने वाले हैं, क्योंकि यही इनके मेन प्लेयर्स है और इन्हीं पर जो है सबसे ज़्यादा निगाहें भी रहती है। वो वो भी वनडे फॉर्मेट है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट तो है भी नहीं। और जब आप इंडिया आओगे तो पता चलेगा कि चेपॉक में किस तरीके से बल्लेबाजी की जाती है, दिल्ली की जो स्लोइश विकेट होती है वहां पे किस तरीके से बल्लेबाजी की जाती है। बहरहाल सैम अयूब के प्रदर्शन से पूरा पाकिस्तान खुश है, तो हम और आप जज करने वाले कौन होते हैं। तारीफ करिए भाई, जम के करो। वैसे आ, एक खबर बता देते हैं, पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के बीच में मुकाबला खेला गया, 88 रन से जो है पाकिस्तान की टीम ने हरा दिया है। किसको? तो न्यूजीलैंड की टीम को। बहुत पटक के मारा एकदम से। हारिस रऊफ ने 4 विकेट लिए 17 रन देकर। Babar Azam अपने 100वें टी ट्वेंटी I मुकाबले में जो है बतौर कप्तान जो है उन्होंने शानदार जीत हासिल की। 41वीं जीत है बतौर कप्तानी में और इस मामले में उन्होंने एम एस धोनी की बराबरी कर ली है। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद। मोहब्बत देते रहिए भैया, मोहब्बत के अलावा क्या ही चाहेंगे।